बिस्मिल्य रॉख महारों हैं टूडें टॉपिक इस मेडिया एक्सेस कंट्रोर एंड विल लर्न हाव मैक वर्क्सिंट इन स्विचिस ओके लेट सार्ट इस सबसे पहले और मैक कहां बहुता है मैक जो है अपके ड्रेस होता है मैक अदर श्युक्त होता है इसे में अधर्स में पास में अच्छीज कर दूं कि कुछ लोग इसको लियर ड्रेस भी कहती है कुछ इसको Ethernet address कहते हैं कुछ इसको physical address कहते हैं कुछ Mac address जो भी term used होगी इसका meaning यह होता है Mac address ठीक है okay start with this Mac address का format गया है जी Mac address का format यह है कि यह almost six bytes का होता है one two three four six bytes इसके अंदर 12 hexadecimal digits होते हैं ठीक है this one one two three four five six seven eight nine ten eleven hexadecimal में represents होता है ठीक है और total 48 bits long होता है 48 bits long कैसे हो गया है six byte है multiply eight it's been 48 bits it's a it's a 48 bits long ठीक है Mac address अच्छा इसके अंदर इसकी फिर फिर फर्दर भी इन होती है जो first आपकी three bytes होती है जैसे yellow में यह क्या होती है organization unique identifier ठीक है और जो remaining होती है वो universally administrative address होता है ठीक है अच्छा ऑर्गनाज़ेशन यूनिक identifier means किसी ने किसी organization को lot हुआ होता है और जो remaining है वो change होते रहते तो यहां से आप उसकी organization को identify कर सकते हैं ठीक है यह मैं आपको एक चीज़ में बता तो further here is some OUI ठीक है organization unique identifier Cisco का जो है आप देखेंगे जो first three है bytes वो basically यह है ठीक है इस तरह Google की यह होगी है और हवावे की यह है ठीक है जो यह जो है त्री बाइट इस साइट पर आती है लेफ्ट पर यह लोग और remaining जो है यह चेंज होते रहते हैं तो जो भी Cisco की device होगी उसका आल्मोस जो भी mac desk होगा वो start यहां से होगा यह त्री बाइट यह होगी और remaining उसके इंदर चेंज होते जाएंगे एक चीज़ और मैं यहां में मैंचेंड करना चाहूंगा जो भी दुनिया के अंदर communication की devices हैं जो आपस में communicate करती है इंटरनेट के ओपर ठीक है communicate करती है आपस में वह चाहिए wireless पे हो या justice पे भी हो उस सब के अंदर मायक अद्रेस यूज होता है और मैक अद्रेस जो होता है वह पर्मनेट अड्रेस होता है ठीक है न और किसी भी ड्वाइस के अंदर मोर दन वन मैक अद्रेस हो सकते है जैसे लैपटॉब अगर अगर इसमें Bluetooth भी होगा करती है अगर वायएलजस लगा हुआ है तो सब्सक्राइट मैक अज्रेस घोगा टिक है अगर इथनट के मल जिसमें लगती है उसका mechanical अगर के विंद एक अपनी निया जा कर भी आपके बचेंगे बाशलेश ऑंक लिखेंगे अपके पस डैषर जिसमें आप देख सकते हैं यहां पर ETHANET ADOPTOR लिखा हुआ है और ETHANET आपना MAC लिखा हुआ है ठीक है यहां से आपना MAC ADRESS चेक कर सकते हैं इसी तरह wireless का भी नीचे दिखा रहा है जो wireless प्राइब को शाइन हुआ है यह यह Bluetooth का Mac address है ठीक है next देख लेते हैं कि how layer 2 switches work कैसे switches करते हैं Mac address कैसे काम करता है ठीक है यह एक example दी गई है ठीक है इस example में क्या है जी कि 3 PC's है जो कि switch के साथ connected है और there is a PC one जो है इसकी port यह switch है इसकी four ports है 1 over 2 के साथ connected है इसी तरह PC2 1 over 3 के साथ connected है PC3 1 over 4 के साथ connected है अच्छा काम कैसे करता है जैसे यह PC1 PC बात करना चाहेगा PC2 के साथ तो साथ ही वो Mac table mundane करता है switch है Mac table mundane करते हैं अच्छा कैसे Mac table mundane करते हैं उसके पास already ports है जैसे ही इस से बात करना चाहेगा PC1 PC2 से तो क्या करेगा उसका वह table maintain कर लेगा ठीक है कि इसको नहीं पता यह PCA क्या है उसने सिर्फ यह port के गेंज address करना है जो यह one over two port है इसके साथ यह mac connected है ठीक है चाहे वह PC connected है चाहे वह laptop connected है चाहे mobile connected है तो उसने basically मैकस इд् Ηंटिफाइए करना कि मेरी इस पोर्ट के साथ यह मैढड़ेधेड है ठीक है और साथ ही उसने दुशने जिसको रूइक सकति रुक्वेस्ट के न na ना जिसको这个 किए तरह कॉन कॉन सा ही एक आर्म की रूइस्य BACK करता है कि मुझे अपने मैक ड्रेस दो जब Mac Address उसके पास आते हैं तो वह उसको पोड के गेंस अपना Mac Address table maintain कर लिता है ठीक है इसी तरह को थर्ड के साथ करेगा तो इसकी तीन पोड में मेंचन कर लिए कि मीरी इस पोड के साथ ये लगा हूँ है इस पोड के साथ गा हूँ है और वन वर फूड के साथ ये लगावा इस तरह स्विच इस काम करते हैं और स्विच के अंदर मैक टेवल मेंटेन होता है याद रखी गाए एक चीज और मैं यहाँ बताना चाहूंगा कि हब और स्विच में क्या फारक होता है हब जो है वह ब्राड़कास्ट करती ठीक ठीक करती थी या अगर यह जब पीस PC1 जब इसको request बेज़ता है PC2 को बात करने के लिए तो होता क्या था जब इस पर आना तो हमने सब को भीज़ देनी request इसको भी एसको भी ठीक है तो लेकिन PC2 ने उसको accept कर ले नहीं क्योंकि उसके अंदर destination PC2 का address होता है इसलिए उसको अज्सक्राड कर देते ते तो इसका न और किसी के पास information नहीं चाहेगी ठीक है चले अगर जो हमने ये example देखी इसको practically भी देख लिखते हैं कैसी है ठीक है हम लोग मेरे पास मैंने औरी बिल्ड की हुई इसके अंदर same situation के अंदर जो अभी हमने example में देखी है एक switch लगा हुआ है तीन PC connected है मैं switch के अंदर जाता हूं ओके और इसको इंटर करता हूं enable लिखते हैं enable to जाने के लिए privilege mode में जहां पे हम लोग configuration कर सकते हैं इस mode पे आते हैं इस mode पे जब आते हैं तो फिर क्या करते हैं जी कि मैं यहां पर command दूँगा show mac address show mac address table ठीक है और मैं जब इंटल करता हूं तो यह आप दिखें यह basically mac address का table में दिखा रहा है लेकिन अभी इस time क्या है जी हमारे पास तीन PC connected है लेकिन अभी तीनों PC के अंदर communication नहीं स्टार्ट भी इसलिए उसने अपना table maintain नहीं किया जैसी इसके अंदर की communication स्टार्ट होगी अपना table maintain करना शुरू कर देगा ठीक है मैं इसको भी करके दिखा देता हूं ठीक है तो हम एक पीडियू एक packet बेंच लिए यहां से लेके suppose मैं यहां पे बेज रहा हूं ओके यहां पे आप दे सकते हैं यहां से यहां चला गया ठीक है अब हम अगर mac table देखेंगे इसके अंदर ठीक है दोबारा से मैं यही command देता हूं show mac table address तो आप देख सकते हैं कि उसने अभी सिरफ PCS का यानि कि यह बता रहा है कि port 2 के साथ जो connected है this device और port 3 के साथ यह device में उ ठीक है मैं suppose यहां से इस PC से इस PC को set कर रहा हूं message तो आप देखते हो successfully चला गया और अब मैं जब mac table चेक करूंगा आप देखो अभी सिरफ हमारे पास दो information थी mac table थी यह Mac थी यह Mac था इसका और यह port उसने बताई थी किस port के ओपर कौन सा Mac लगा हूँ है अब मैं अगर इसक चीज confirm कर लेते हैं कि यह port 4 के ओपर वो बता रहा है जी यह Mac लगा हूँ है C5.7 और चेक कर लेते हैं इस PC पर जाता हूँ मैं इसके Ethernet पर जाता हूँ जी Ethernet पर हम चले जाते हैं देखा है और यह इसका Mac अड्रेस है यह देखा हूँ है यह इसका Mac की value है और same value अब जब यह यहां पर देखते हैं तो बिल्कुल यह PC इसकी port 4 के साल लगा हूँ है 0-4 के साल लगा हूँ है ठीक है और क्या जी इसका आप देख सकते हैं सेम Mac अड्रेस है 004 004.9822 and C517 ठीक है तो this is the way मतलब इस तरह आपके जो switches हैं उसके उपर Mac work करता है और इस तरह Mac address table mundane होते हैं ठीक I hope you understand today topic okay thank you thank you so much if you like this video kindly share with your friends and subscribe this channel Allah Hafiz